Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे गणेश जी का फेवरेट प्रसाद मोदक। तो फ्रेंड्स, आज हम simple Modak बनाएंगे जो मिनटों में तैयार हो जाते हैं और आसानी से भी बन जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम ये गणेश जी के लिए मोदक की रेसिपी तैयार करते हैं। मोदक बनाने के लिए सबसे पहले हम कढ़ाई में एक छोटी चम्मच घी डाल देंगे और इसे हल्का सा गर्म कर लेंगे। हमें इसे बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, बस घी को हमें हल्का सा मेल्ट कर लेना है। और यहाँ पे हम गैस का फ्लेम लो रखेंगे और जब घी हल्का सा गर्म हो जाए तब इसमें हम बारीक पिसी हुई सूजी डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने लगभग 1 कप सूजी लिया है। अब सूजी को हम घी में 4 से 5 मिनट के लिए भून लेंगे या फिर इसे तब तक भूनें जब तक इसमें हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए और एक अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। मैंने सूजी को बारीक पीसकर इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी है तो आप वही इस्तेमाल करें। मैंने सूजी को लगभग 4-5 मिनट के लिए भून लिया है। इसमें एक अच्छी सी खुशबू आने लगी है और इसका अब कलर भी चेंज हो चुका है। ये देखिए, ध्यान रहे कि हमें यहाँ पे गैस का फ्लेम लो रखना है। तो बस अब इसी स्टेज पे हमें powered suger डाल देना है। तो यहाँ पे मैंने 6 बड़े चम्मच पिसी हुई शक्कर डाली है और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। शक्कर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो शक्कर और ऐड कर लें। अब इसमें हम दूध ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने पहले 1 कप दूध लिया है। दूध ऐड कर देने के बाद इसमें हम कंटिन्यू चम्मच चलाएंगे, नहीं तो इसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगी। इसमें हम लगभग 1.5 कप दूध का इस्तेमाल करेंगे, लेकिन सारा दूध एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। और इसमें हम अच्छे से कंटिन्यू चम्मच चलाते जाएंगे, नहीं तो इसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगी। और यहाँ भी गैस का फ्लेम लो ही रखें, वरना हमारा ये जो सूजी है वो नीचे चिपक सकती है। और ये मैंने बाकी के दूध भी डाल दिया है और हम इसमें फिर से लगातार चम्मच चलाते ही जाएंगे। अगर सूजी में लम्स पड़ जाते हैं तो आपके मोदक बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। इसे हमें 3-4 मिनट के लिए अच्छे से पकाना है ताकि ये एक डो फॉर्म में आ जाए। इसी वक्त एक अच्छी सी खुशबू के लिए हम इसमें एक, एक चौथाई चम्मच इलायची का पाउडर डाल देंगे। आप इसमें केसर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसे भी हम अच्छे से मिला देंगे। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है फ्रेंड्स, आप ये मोदक बनाकर घर पर ज़रूर देखें। तो ये सूजी अब गाढ़ी होने लगी है। हम इसे एक अच्छा सा कलर देने के लिए इसमें हम food colour ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने लेमन कलर लिया है। इसे डालने के बाद इसे आप अच्छे से मिला दें। कलर डालने के बाद इसे हम अच्छी तरह से मिलाएंगे ताकि सभी तरफ से इसमें एक समान कलर आ जाए। आप इसे प्लेन भी बना सकते हैं, पर कलर से क्या है, दिखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं ये मोदक। तो ये आप देख सकते हैं हमारे सूजी का जो बैटर है वो अब डो फॉर्म में आ चुका है, एक आटा सा तैयार हो चुका है और ये कढ़ाई भी छोड़ने लगा है। इससे ज़्यादा इसे ना पकाएं। हम यहाँ पे गैस ऑफ कर लेते हैं और इसे प्लेट में निकाल लेंगे और हल्का सा इसे हम ठंडा कर लेंगे। तो इसे मैंने प्लेट में निकाल लिया है और इसे हम ढककर 10 मिनट के लिए रेस्ट करने रखेंगे। तो अब 10 मिनट हो चुके हैं। हमारा जो ये डो है अच्छे से सेट हो चुका है और हल्का सा ठंडा भी हो चुका है।
अब अपने हाथों में हल्का सा तेल या फिर घी लगा लें और इसे हम अच्छे से मसल लेंगे ताकि जो हमारी ये सूजी है वो और भी सॉफ्ट हो जाएगी, अच्छी स्मूथ बन जाएगी। इसे हम दो तीन मिनट के लिए अच्छे से मैश कर लेंगे। आप शक्कर को पहले ना डालकर इस वक्त भी ऐड कर सकते हैं। तो ये हमारा सूजी का एक स्मूथ डो तैयार हो चुका है। मोदक की फीलिंग के लिए मैंने कुछ dry fruits लिए हैं, थोड़े से कटे हुए काजू, बादाम और किशमिश, और लगभग दो तीन चम्मच हम सूजी का डो ले लेंगे और इसे हम dry fruits के साथ मिला लेंगे। अगर आपके पास मावा या फिर नारियल का बुरादा है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और अगर ना हो तो इस तरह से आप dry fruits की फिलिंग करके भी simple Modak बना सकते हैं। तो ये मैंने मोदक बनाने के लिए मीडियम साइज़ का सांचा लिया है और इसी से हम मोदक बनाएंगे। तो यहाँ पे मैं हम छोटी सी लोई लेकर हम इसे फिल कर देंगे। सांचे से मोदक बनाना बहुत ही आसान हो जाता है। तो ये अब रेडी हो चुका है, इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और ये हमारा एक पहला मोदक बनकर रेडी हो चुका है। और इसी तरह से हम बाकी के मोदक भी तैयार कर लेंगे। ये बहुत जल्दी और आसानी से बन जाते हैं। तो फ्रेंड्स, इसे एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। ये मोदक बहुत ही जल्दी और आसानी से बनकर रेडी हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरी मोदक की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरी इसी तरह की नई नई वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.